यह दोनों बाप बेड़ा ट्राफिक जानम में पसी कार में बेठे आपस में ही बहस कर रहे थी तो अचानक ही उनके सामने वाली वेट्स सी दामा के वाले अंदास में धर्वाजा तोड़कर कोई उन्टी कार पर हमला कर दिता है और हमें पता चला है कि शेहर में किसी बिमारी की वज़ह से इंसान जानवरों की शकल लेने लगी है deprived इस बिमारी का इलाज ढूँने में लगी है वातंस्क्त क्यों चाहता है तो हमें उसकी शेकल दिखा जाती है जो बिलकुल किसी जानवर से मिल वही थी Friends क्यों अपने बेटी को भी जब उसकी मौब से मलेगा कहता है तो वो जवाब देता है कि क्या करूँगा मैं उसे मलखे अब तो वो मेरी बाद भी नहीं समझ पाती Friends क्यों कहता है अरे वो तो तो में देख की खुश हो जाएगी तो जहा तो सही फ्रेंस्क्यों जिस होटल में काम करता है, वहां के लोगों ने उससे बताया है, कि पास में ही एक नया हॉस्पिटल कंक्रीट से बना गया है, जो कि जियाता मस्बूत है, क्यूंकि वहाँ जानवर बरे इंसानों को रखा जाएगा, लाथ होने पर अब सबी बिमार लोगों को उस हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जा रहा था, पर गटबड़ी की वज़ा से बस पाने में गिर जाती है, बहुत से ऐसे जानवर बड़े इंसान मारे जाती है, और बहुत से गुम हो जाती है, रात में फ्रेंस्क्यों का बेटा भी अपने घर की विंडो में ऐसे ही एक इ जंदा लोगों में, वो कहीं गुम हो गई थी, सीन का ठोकर हमें फ्रेंसक्यों के बेटे को स्कूल में बच्चों के साथ टग आफ वार खेलती, दिखा जाता है, जिस अकेले नहीं अपनी हार्दी टीम को कुछी मिनट्स में जिता दिया था, यह निए उसके अंदर बहुत लेकिन यह कोई महल थोड़ी ना थी, जो अतर जाती, यहीं दूसरी तरह फ्रेंक की ओको स्कूर मॉल में बहुती है, जिस से उसे अपनी वाइफ के गुमने का पता जला था, जो इस वक्त भी यही कहती है, कि आपकी वाइफ कहां पर कुछ पता रही चला, मेरे लोगों के उनका नाम नहीं है, और जो लोग जिन्दा मची है, उनका हम अच्छे से खयाब रख रही है, इनी बातों के दुरान अचानब मॉल में कुई जोर से चलाता है, अफ्रातफरी में जब सार्य गड़ी होती है, तो बहुत में कहता है, कि मैंनी यहां पर एक अजीब इंसान को यहां से भार्टी के कोशिश में था, उसने अपने हाथ में आई कई चीज़ों को ऑफिसर के तरफ पहका था, लेकिन ऑफिसर भी काफी तेस्ती और उन्हां ने इस इंसान को पकड़ी लिया था, उसके पकड़ी चानी के बाद, फ्रांकियों को यहां पर एक शूर्टीन ल अपने भी जंगल में जगा जगा लटका दिये थी, क्योंकि अब उसकी वाइफ की सूमनी की संस बहुत सता तेस हुच की थी, उससे लगता था, इन कपड़ों को सूम सूम कर उसकी वाइफ उस तक पोफोच जाएगी, अब क्योंके गौर्मिट का ओडर है, यह लोग ऐसे बिमार इंसानों को घर पर नहीं रख सकते, पर फ्रैंक्यों यही काम करना चाहता था, वो अपनी वाइफ की देखपाल खुद करना चाहता था, और ऐसे में उसे इस सारे समन की ज़रूरत परती, घालाने पर वो अपने बीटे से यहता है, कि आज मॉल में दो जानमर बनी कुम हो चुकी है, और मुझे लगता है कि तुम्हारी मॉम भी गुई है, तुम फिकर ना करो, हम फ्रैंक्यों को जाकर जंगल में उन्हें ठोल लाएंगे, लेकिन आप तो फ्रैंक्यों का बीटा, फ्रैंक्यों को एक पार्टी में जाना चाहता है, क्यों यहाज उसे इक ल जंगल में ही था, उसे ऐसे नग रहा था कि जैसे उसकी गले में कुछ फचा हुआ है, वो फोरन अपने घर आता है, उसके होट काफी जादा बदल शुकी थी, साथ ही उसका रंग बी बतल शुका था, उसके डैर जब उसे देखने के लिए उसके बातरूम में आती है, तो जल्दी से बातरूम का दर्वासा बंग करनेता है, और अपने धले में हाट डाल कर उच निकालता है, जो कि एक पंख था, ये लड़का अब समझ चुका था, कि वो फिले जानमर में बदलने लगा है, अब वो अपने डैक्टे साथ अपने डॉग को लिकर चंदल में अपन इससे पहने कि वो फ्रैक्यो के बेटे को मारते था, उसके होड देखकर वो समझ जाता है कि फ्रैक्यो का बेटा भी बिलकुल उसी जैसा है, ये जानमर में बदल रहा है और गिये उसे नुकसान नहीं पहुँचाएगा, अलपता इस एदल बड़ी इंचान ने फिर भी कु देने काट लिया है, प्लीस ओफिसर कहती है, जो भी है, हॉस्पिटल तो जाना ही पड़ेगा, वो इन दोनों को लेकर हॉस्पिटल आती है, आर्मी के डॉक्टर्स यहां उसकी पट्टी कर देती है, और प्लीस ओफिसर फ्रैक्यो को बताती है कि गोवर्मीर ने अब इस सा को चुक करा देता है, ऐसे जैसे वो चुक है, उसके बाद समझ रही हूँ, जसके बाद फ्रैक्यो का बेटा, वहां से बाहिर नदी की तरफ चलना जाता है, वो नदी से एक कच्छी मचली पकड़ कर खा चुका था, और यह सब एक और बहुरत में देख लिया था, इससे प चलनाब के पास लेकर जाता है, चलनाब में इसे उर्ट टल की लिख्टियों को साइट करके, उसे गहता है कि तुम यहां आजादी से उच सकते हो, और अगर दीचे गिरे पी तो पानी में गिरोगे, तुमें चोटी लगेगी, यहां फ्रैक्यो के रेस्ट्राट में अचान से चिनना रहा था, इससे पहले कि इस होटल में बैटी हुए, सभी कस्ट्मर डर शाती, यहां की ओडर इस जानमर को उससे भी आगर कहती है, चुप ओजाओ, एरान कुन तोर पर उस जानमर के बात सुननी थी, इस जानमर के पाओं में जंजीरे थी, जिसके वापने जंगल समझ चुका था, कि अब उसका बेटा जानमर में बदल रहा है, दिखा जाता है कि ग्लास वे उसके एक तान टूटकर गिर गया था, जिसकी विदा से जब सब उसका मजा कुराते हैं, तो वह वहां से चला जाता है, और पहुँचता है, इकल बनी इनसान के पास, उससे बात लिता है, वो अपने डैट से कह रहा था, प्रिस डैट मुझे छोड़ दे, मुझे ना पकली, पर उसके डैट कहते है, नहीं, मैं चाता हूँ तुम्हारे साथ क्या हो रहा है, तुम जानवर में बदल रही हो, तुम जैसे में बंचा रहोगे तुम मेरे बेटे ही ना, बस म किसी को भी नहीं पता, वो अपने डैट यहीं फ्रैक्यों से पूछ रहा था, क्या आप ही मुझे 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 मौम की तरहा जंजीरों से बात कर रखेंगे, उसके डैट कुछ देर के लिए खामोश हो जाती है, और फिर बोलते हैं, अभी तो नहीं, लेकिन आगे वक्ता पता नहीं है, अगले दिन फ्रैक्यों के रेस्टरोट पे एक पार्टी थी, जब फ्रैक्यों का बीटा महाँ था है, तो उसके नाखुन काफी सादा बड़ी हुए थे, उसके डैट उसे डाट दे है, और कहती है, कि तुमने ये नाखुन के नहीं काटी, अपने डैट का न पता चल चल चुकी थी, वो अब एक अजीब डिवाइस लेकर फ्रैक्यों के बेटे के सामने आता है, जिसकी अवास इंसानों को तो कुछ नहीं कहती, और उससे बहुत जादा तंग हो जाते है, इलर का फ्रैक्यों के बेटे को बहुत तंग करता है, और कहता है, कि मैं तो सचाई काफी असे से जानता हूँ, फ्रैक्यों के बेटे से रहा नहीं जाता हूँ, और वो गुस्ने में एक जोडार थपड उस लड़के के मुझे मार देता है, ऐसे ये उसके गाल पे निशान पढ़ गए थे, गिन सारी चीज़ों के वदा से इस सिच्वेशन भी बिगर चुकी थी, पुलीस और आर्मी अब जंगल के अंदर उससे ढूणने में लगे थे, और यहाँ पर उसकी मदद करता है वही इगल बना इंसान जिसकी उड़ने में उसने मदद की थी, वो उड़ाते हुए को यहाँ से एक जंगल मिले चाता है, पुलीस और आर्मी भी तक घर माल लिया था, वो यहाँ फल खाता है, और इंदर दी में नहाता है, जब वो बाहर निकलता है, तो उसकी कवर पे अचीप से निशान थे, यही उसकी बोड़ी बहुत तेजी से बदल वही थी, फ्रैट्यो का बेटा, अब चलते चलते चंगल के ऐसे इसे में पहले थे, कुछ बंदर में एक सुर बन गया था, और एक बच्चा गिरके, यहाँ सब बड़ी शाथी से रह रहे थे, इससे पहले कि यहाँ मिल्ट्री वाले स्मोक फायर करते, ऐसा किड़े से यहाँ हल चल बचाती है, आर्मी वाले एक खास डिवाइस की मदद से यहाँ क फ्रैक्यो का बेटा क्योंकि अभी तक इंसानों की तरह दिख रहा था, इसलिए पुली स्वालों को शक नहीं होता, वो उसे एक पेपर देते हैं साइन करनी के लिए, फ्रैक्यो का बेटा जब उसके ओपर साइन नहीं कर पाता, तो घुस्से में गुराता है, और ऐसे पु इचा करने लग जाती है, जिसने देखकर फ्रैक्यो का बेटा खाप राच आता है, और वो अपने डाट से बुछता है, कि अगर इन लोगों ने पकड़ कर मुझे हेल्थ सिंटर में बंद कर दिया, तो क्या आप बेच से बिलने आएंगे, फ्रैक्यो का बेटा उसे ये भी चुका था, फ्रैक्यो की आँखों में आसू थे, खुशी की आसू क्योंकि उसने अपने बेटे को उनके उपर होने वाले गौवर्मेंट के टॉर्चर से बचा लिया था, और इसी सब के साथ ये कहानी यहां खतम हो जाती है,